So welcome back to gaming era. तो क्या हाल है आप सब लोगों की, उम्मीद करता हूँ सब कुछ बढ़िया ही होगा। एंड हम वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं Scout के साथ। सो Scout यहाँ पर बात करते हुए नजर आ जाते हैं Scout इनविटेशनल के बारे में। एंड यहाँ पर वो Scout इनविटेशनल को लेकर के एक एडवांस लेवल पर जाने वाले हैं विद अ कोलैबोरेशन।
अब भाई Scout इनविटेशनल आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से बताना चाह रहा हूँ। आप लोगों को पता है RNT tx का हमारा कोलैब है, RNT tx में हमारे साथ मेरा एक पुराना बकचोद दोस्त मिस्टर घातक ज्वाइन हुआ है। तो घातक के पास ट्राइडेंट है जिसमें वो सारे अंडरडॉग्स को ट्रेन करता है और एक प्लेटफॉर्म देता है ग्राइंड करने के लिए। हम वैसा ही सिस्टम को उठा के Scout इनविटेशनल तक अंडरडॉग्स को पहुंचाएंगे और एक साइड से सारे टीयर वन टीम्स को Scout इनविटेशनल तक पहुंचाएंगे। तो ये है Scout इनविटेशनल की कहानी जो अभी प्लान हुई है। अब इसको लेवल अप करने के लिए इस साल में Scout इनविटेशनल दो बार होगा। अब मतलब इस साल मतलब 2025 में।
बाकी वहीं RNT की जो पोकेमॉन यूनाइट लाइनअप है वो में चैंपियंस बनते हुए नजर आ गए एशिया चैंपियनशिप लीग में।
तो what can we do? But it's fine, we'll try our best tomorrow. RNT के अगेंस्ट मैच है, RNT are good players, anyone can win, and whoever wins, be sure to support the losing side no matter what happens, because in the end players के माइंड पे इफेक्ट पड़ता है from the love और hate you guys give. तो even if your favourite team loses tomorrow, S8ul और RNT में से कोई ना कोई तो हारने वाला है ना, both can't win, someone will lose. So whoever loses, please be sure to support them. ऐसा मत बोल देना कि these are just trash players, they should just quit. It is not right. So support whoever wins and we will try our best S8ul से। बादशाह भाई ने Hate इग्नोर कर।
बाकी मैं Scout को घातक भाई के बारे में बात करते हुए आपने अभी देखा जहां पर वो ट्राइडेंट स्क्रिम्स का नाम लेते हैं। एंड यहाँ पर ट्राइडेंट गेमिंग को लेकर के, Trident Esports को लेकर के घातक भाई कुछ ये पोस्ट करते हैं। Trident Esports जो नाम आप हर जगह सुन रहे हो, 8 month old power house is just getting started. And जो लोग डाउट कर रहे थे, अंडर एस्टिमेट कर रहे थे उनको, एंड आप बस देखते रहो कैसे Trident Esports एक बहुत ही तगड़ी वेव लेकर के आता है एंड एक ऐसा राइज देता है जो पहले कभी नहीं देखा होगा। We are not here to compete, we are here to dominate. बाकी में डोमिनेशन की बात करें तो बीजीएमआई का कितना डोमिनेशन हमें ई स्पोर्ट्स के अंदर अब देखने को मिलने वाले 2025 में। वेल, उसके बारे में mazy बात करते हुए नजर आ जाते हैं, जहां पर वो बात करते हैं रोड मैप की, वो बात करते हैं कौन कौन से ऑफिशियल टूर्नामेंट्स हमें देखने को मिल जाएंगे एंड क्या हमें कोई इंटरनेशनल इवेंट देखने को मिलेगा, इस चीज पर उनका कुछ ये रिस्पॉन्स रहता है।
को बीजीएमआई से रिलेटेड अपडेट देता हूँ। तो पहला अपडेट जो मैं दे सकता हूँ वो यही है कि दिसंबर में तुम्हारा रोड मैप आने वाला है, जो कि सबको पता था। वाह क्या न्यूज़ दी है मैंने। पर नहीं, आ, दिसंबर में, मिड दिसंबर में, आ, क्या सोलह सत्रह अट्ठारह कभी भी अनाउंसमेंट आए रोड मैप की कि अगले साल कौन-कौन से इवेंट्स होने वाले हैं। हमेशा की तरह बीजीआईएस पहले होगा, फिर बीएमपीएस होगा, फिर क्या पता सच में कुछ और हो जाए, फिर कुछ और हो जाए, उसके लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। पर अ, 2025 में, 2025 में एक्सपेक्टेड है कि शायद सच में कोई टीम चली जाए बाहर, एक्सपेक्टेड है, होगा नहीं होगा वो मुझे नहीं पता। मैं एक्सपेक्ट करके चलता हूँ कि 2025 में तो एटलीस्ट भेज दें किसी को। तो मेरे पास यही अपडेट है कि पहले BGIS चालू होगा, पहले BGIS चालू होगा, देन उसके बाद BMPS, देन उसके बाद अगर सच में EWC में कुछ होता है तो होता है, नहीं तो इंडिया वर्सेस, अरे ये इंडिया वर्सेस ये सब बंद करो, ये सब कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। अगर EWC में इनवाइट मिलता है तो मिलता है, नहीं मिलता है तो फिर जो है वो है। पर मैं मान के चलता हूँ कि सच में अगर मिल गया EWC में इस बार इनवाइट तो मज़ा आ जाएगा, सच्ची मैं बता रहा हूँ। EWC कब होता है? अगस्त में होता है ना, अगस्त सितंबर, जुलाई और अगस्त के टाइम पे होता है। तो अगर EWC में मिल गया तो मिल गया, मज़े आ जाएंगे। इंडिया वर्सेस कोरिया क्या हुआ? अरे भैया एक बार हो गया, हो गया, पीछे पड़ जाओगे क्या? EWC क्या है बताओ, EWC क्या है भाई? BGIS का, BGIS वही मार्च जैसे हमेशा होता है। मैं सच में कह रहा हूँ कि 2025 में अगर सच में तुम लोग को ई स्पोर्ट्स खेलना है तो 2025 में बहुत सारे इवेंट्स हैं।
बाकी मैं वीडियो में आगे बढ़े एंड डाउनफॉल जो कि बीजीएमआई के अंदर अभी हमें देखने को मिल रहा है, मतलब ई स्पोर्ट्स के अंदर एंड हाँ कह सकते हो गेम के अंदर भी, उसके क्या क्या रीजंस हैं उसके बारे में neyoo बात करते हुए नजर आ जाते हैं, जहां पर वो प्लेयर्स की एक बुरी मेंटालिटी के बारे में भी बात करते हैं कि प्लेयर्स एक्चुअली में ट्रॉफीज को लेकर के क्या सोच रखते हैं। एंड I know यार टू के एटीन, टू के नाइनटी टाइम पे ऐसे थॉट्स नहीं थे, उस टाइम पे प्लेयर्स जेन्युइनली ट्रॉफी लिफ्ट करना चाहते थे, बट आज की डेट में ऐसा नहीं है।
बट तुमको एक चीज बताता हूँ चैट, ये जो भी चीज हो रही है ना अभी, सैलरीज कम, कोई इन्वेस्ट नहीं कर रहा, लेजिट ही अच्छा हो रहा है। और मेरे हिसाब से तो जितने भी ओनर्स है ना उनको एक साथ बैठ के ना एक ऐसा बेस सैलरी तो डिसाइड कर लेना चाहिए कि ब्रो इतना तो होना चाहिए सैलरी, और एक मैक्सिमम सैलरी डिसाइड करना चाहिए कि भाई इसके ऊपर कोई एक्सीड नहीं करना चाहिए, समझ रहे हो? एक मार्केट बना रहता है उससे, वरना अंडरस्टैंड भाई ये साढ़े तीन मांग रहा है, वो चार मांग रहा है। भाई मुझे तो ऐसा लगता है कुछ लोग तो ऐसे जिंदगी भर रुके रहते हैं कि बस एक ट्रॉफी जीत जाओ फिर तो ढाई। भाई माँ कसम अगर झूठ कह रहा हूँ ये चीज, कितने प्लेयर्स लोग की ये मेंटालिटी रहेगी कि बस एक ट्रॉफी जीत जाए या टॉप थ्री आ जाए, उसके बाद सैलरी, सैलरी बढ़ाने को बोलेंगे, उसके बाद बोलेंगे ढाई लाख सैलरी। आपको भी लगता है ना ये भाई, मेरे को तो पता है भाई ऐसा होता है, लगता क्या मेरे को तो पता है चैट ऐसा होता है कि लेजिट ना प्लेयर्स रुके रहते हैं कि एक ट्रॉफी जीतू डायरेक्ट सैलरी ढाई लाख बोलूंगा। हम जब टीएसएम के टाइम पे था, हम घातक हमें बस ये कहता था सैलरी का मैं लेजिट वो कहता था कि परफॉर्म करो सैलरी बढ़ाऊंगा मैं, तुम परफॉर्म करो मैं सैलरी बढ़ाऊंगा, लेजिट ये कहता था। और जो चीज़ होती थी क्या हुआ भाई साढ़े तीन लाख चार लाख, भाई नहीं चलता वैसे। और, और इस वजह से तो गेमिंग सिनेरियो मतलब BGMI सिनेरियो डेड हो ही रहा है। ये जो भी प्लेयर्स इतना सैलरी मांग रहे हैं और उतना और कैश बर्न नहीं करना चाहती, ऑक्स शट डाउन हो रही है, प्लेयर्स ऑर्गलेस हो रहे हैं, ये एक ड्रॉबैक है, ये एक सेटबैक है जिसकी वजह से गेमिंग हो रहा है, BGMI dead हो रहा है। और दूसरा तो मेरे को लगता है कि भाई जो फॉर्मेट है वो बहुत अजीब है, क्योंकि पहले अपने को इनवाइट आता था ऑफिशियल टूर्नामेंट में क्वार्टर फाइनल्स या फिर सेमीफाइनल्स का, उधर से क्वालिफाई करना ईजी रहता था ना, उधर से क्वालिफाई करना ईजी होता था। जो बड़े बड़े टीम्स है जैसे सोल हो गई, गॉडलाइक हो गई, उनको वहां से क्वालिफाई करना ईजी होता था। बट अभी इतना टफ कर दिया है क्वालिफिकेशन कि भाई सीधा तू राउंड टू से आ खेल के, राउंड टू आ, उधर तुझे एक आध हैकर मिले तो बाहर। एक बार I guess Godlike कोई तो टूर्नामेंट में हैकर की वजह से बाहर हुई थी ना, सोल बाहर हुई, राउंड टू से खेल गया तुझे एक आध हैकर उधर मिलेंगे, राउंड थ्री से दो में नहीं मिले तो तीन में मिलेंगे, तीन में नहीं मिले तो चौथे में तो लगने ही लगने तेरे, तो राउंड टू थ्री फोर फिर जाके तू क्वार्टर सेमीज ये वो। भाई इससे अच्छा जो पहले का इनवाइट सिस्टम था कि भाई हाँ तुम उनको क्वार्टर सेमीज दो कि एटलीस्ट वो फाइनल्स जाए, जिसकी वजह से वॉचिंग है। भाई गेम के लिए सोचो ना भाई, गेम के कैसा आएगा तुम मेरे को बताओ। जो टूर्नामेंट्स <coughs> सोल खेल रही थी ऑफिशियल, उसमें गॉड लाइक नहीं थी, और जब सालों बाद गॉड लाइक क्वालिफाई करी तो उसमें सोल नहीं है। भाई कैसे होगा, चीजें कैसे चलेगी? अगर तुम सोचो ओनली विद गॉड लाइक कितने की वॉचिंग, तीन साढ़े तीन लाख की गई थी, सोचो उसमें सोल रहती और टक्कर का कंपटीशन रहता ब्रो, माँ कसम मजाक से हटके साढ़े चार पांच लाख भी चली जाती वॉचिंग। भाई तो तुमको वॉचिंग ही जब उनसे आनी है तो इतना हार्ड फॉर्मेट रख के बाहर कुछ तो भाई प्राइस पूल लो। मैं सुन रहा हूँ प्राइस पूल नहीं आ रहे भाई, कैसे होगा भाई?
बाकी मैं बीच में के अंदर हैकर्स की बात करें तो काफी सारे जने स्टिल फ्रस्ट्रेटेड हैं वो हैकर वाले सीन को लेकर के, जहां पर नेक्स्ट जेन ई स्पोर्ट्स की तरफ से स्टोरी रहती है L BGMI community no scope, hackers are qualifying openly, IDs live stream पर बैन हो रही हैं, कुछ जने हैं जो हाईलाइट्स बना रहे हैं, रील्स बना रहे हैं एम बॉट और अदर हैक्स को लेकर के, तब भी क्राफ्टन की तरफ से कोई भी एक्शन हमें देखने को नहीं मिल रखा है। बाकी में लेट्स ग्रो स्पोर्ट्स की तरफ से एक स्टोरी हमें देखने को मिल जाती है जहां पर वो चार येलो हार्ट को ऐसा दिखा रहे हैं कि चार गॉडलाइक के जो मेंबर्स हैं, एक मेल और तीन फीमेल, वो RNTX ज्वाइन करते हुए नजर आ जाएंगे। अब वेल इस चीज को लेकर के काफी लोग कंफ्यूज थे कि क्या ऐसा सच में है। देन जो GodL Amar है वो यहाँ पर इस चीज पर रिप्लाई देते हैं ना, डिस्टर्ब करने का काम है बस, मतलब ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। इनफैक्ट Scout जब लाइव होते हैं तो यहाँ पर वो भी इस चीज को एड्रेस करते हुए कुछ ये बोलते हैं।
फैन बेसिस कोई ऑफर नहीं। और भाई वो लेट्स गो ने कुछ एक डाला था तो भाई हमें ही नहीं पता भाई, वो तो तीन मुंडी, तीन लड़कियों की मुंडी रखी है, एक लड़के का मुंडी रखा है, वहाँ पे गॉड लाइक का लोगो डाला है और वहाँ पे हम लोग का लोगो डाल दिया है जो इमोट है। भाई हमें खुद को ही नहीं पता है, हम बहुत बिजी है बहुत सारे अलग अलग कामों में, तो भाई हमें ही नहीं पता कि वो तीन बच्चे किसके हैं, किसकी तीन बच्चियाँ खो गई है, मुझे नहीं पता भाई।
एंड गॉड लाइक से साक्षी से पूछा जाता है कि क्या वो गॉड लाइक लीव कर रही है, देन वो इस चीज के बारे में कुछ ये बोलती हैं।
You leaving Godlike Esports, Let's Grow Esports post? नहीं नहीं ऐसे कुछ नहीं है। कौन सा पोस्ट है, ऐसे कुछ हुआ क्या? नहीं नहीं गाइस ऐसे कुछ नहीं है। I have no plans of leaving Godlike.
Well well, ऐसा हो सकता है कि जो एक्स गॉड लाइक के मेंबर्स हो शायद वो RNTX ज्वाइन करने वाले हो, बिकॉज करंट के हिसाब से तो यार हर जगह से बस ना ही सुनने को मिल रहा है। बाकी आपको क्या लगता है do let me in the comment section below. बाकी मैं payal gaming के बारे में बात करें तो रिसेंटली वो बात करते हुए नजर आ जाती है हेट कमेंट्स के बारे में। आपको पता होगा क्रेजी डीप के रोस्ट वीडियो के बाद this is the first time जहां पर वो इन सारी चीजों को एड्रेस कर रही है एंड उनका जो रिप्लाई रहता है वो ऑन स्क्रीन आप देख सकते हो।
रीज़न और भी था स्ट्रीम करने का, क्योंकि।
कुछ लोग बहुत वीडियोस बना रहे थे अपने ऊपर और फिर मुझे उन लोगों को भाव नहीं देना था, कुछ you know कुछ जवाब ही नहीं देना था। मैंने बोला नो अटेंशन, या अटेंशन ही नहीं मिलेगी तुमको। मतलब लोग गैम्बलिंग प्रमोट करते हैं and they have guts to say those things. I mean नाम भी नहीं लेना मुझे तो। इतनी नेगेटिविटी में कैसे स्ट्रीम करूँ, इतना नेगेटिव कमेंट्स आते हैं ना, मेरा तो दिमाग ही पक जाता है सच में। इतना हेट, इतना हेट, ओ गॉड। ऐसे स्टेज पे हूँ मैं, एंड I agree कि मुझे एडवांटेज है बहुत सारी चीज़ों से, and specially if you are a girl, आपको होते हैं advantage of your looks, of your voice, of the way you present yourself, होते हैं एडवांटेज। I agree, मैंने तो कभी मना नहीं किया कोई चीज़ से कि मुझे फ़ायदा नहीं होता इससे। अगर मैं ऐसा डिनाई करूँ कि यार नहीं मैं लड़की हूँ इसलिए मुझे फ़ायदा नहीं हो रहा है या ये, मैं थोड़ी बोलती हूँ। मैं, मुझे, मुझे होता है इस चीज़ से बेनिफिट है, मुझे एडवांटेज है, and why would I deny it, और क्यों ना मैं उसको यूज़ भी ना करूँ। मतलब मैं कोई ऐसा विक्टिम कार्ड या कुछ तो नहीं कर रही हूँ यार, it just I am being myself, जो, जो मैं हूँ मैं हूँ वो। और जैसे लोग बोलते हैं कि आप पहले की तरह चीज़ें नहीं करते हो, पहले की तरह वीडियोस या स्ट्रीम नहीं करते हो, तो एल्गोरिदम भी चेंज हो चुका है काफ़ी। यूट्यूब बहुत ही डिफरेंट हो गया है एज कंपेयर टू जो लास्ट दो साल पहले था। अभी लोग उतना डेडिकेटेड गेमिंग वीडियोस नहीं देखते हैं, एंड हम लोग को भी बहुत प्रेशर होता है यार to work with agency, to work with brands. सबका एक रिक्वायरमेंट होता है to get views, to get engagement. तो अभी मतलब डायनामिक्स बदल रहे हैं, तो हम लोगों को क्रिएटर्स को भी उसके साथ पे चेंज होना पड़ता है। मैं आज से तीन साल पहले कभी लाइफस्टाइल वीडियोस नहीं बनाती थी, कभी फैशन में कुछ नहीं बनाती थी, just I used to upload like montage और जो भी बीजीएमआई के वीडियोस थे वो सब बनाती थी। बट अभी चीज़ें बदल गई है यार, लोगों को लाइफस्टाइल देखने में ज़्यादा इंटरेस्ट है, और नॉट ओनली गेमिंग ऑडियंस, इससे आपको और वर्सेटाइल और ज़्यादा मतलब अलग ऑडियंस मिलती है। But at least they know ना there is a community. मतलब मेरे थ्रू अगर उनको पता चल रहा है कि इंडिया में भी गेमिंग कम्युनिटी है, so it's good. My point is कि चीज़ें बहुत बदल गई आज के टाइम पे, और डेडिकेटेड वही घिसे पिटे लोग हाईलाइट्स बीजीएमआई से बोर हो चुके हैं कि लोग बार बार बीजीएमआई हाईलाइट्स जो बनाते हैं उससे बोर हो चुके हैं। सो, हम लोगों को भी as a CC we have to work on different content, lifestyle content. I mean बहुत प्रेशर होता है यार सबके सबके ऊपर काफ़ी प्रेशर होता है to get the engagement, to get the views. Her brand का एक रिक्वायरमेंट होता है, और अगर हम वो मैच कर पाते तभी हमारे साथ ब्रांड्स काम करेंगे।
एंड मैं भी चलता हूँ, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, साइनिंग ऑफ।